तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी लोगों को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। कुछ ही समय बाद नया साल शुरू हो जाएगा। जिस तरह सुबह की अच्छी शुरुआत से पूरा दिन अच्छा रहता है, ठीक उसी तरह साल का पहला दिन शुभ हो तो पूरा साल अच्छा हो सकता है। हर कोई नए साल में खुशहाली और तरक्की की उम्मीद कर रहा है। हर किसी को नए साल का बेसब्री से इंतज़ार रहता है। नए साल में शांति और लाभ प्राप्ति के लिए तरह तरह के उपाय भी करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार साल के पहले दिन कुछ काम करने का लाभ पूरे साल मिलता है। वहीं कुछ ऐसे काम ऐसे भी हैं जिन्हें नए साल में नहीं करना चाहिए। तो चलिए जानते हैं साल 2024 में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, बेल आइकन को भी क्लिक करें जिससे हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जानते हैं नए साल में क्या करना चाहिए। बड़ों का आशीर्वाद। नव वर्ष का स्वागत करें और बड़ों का आशीर्वाद लेकर दिन की शुरुआत करें। इस दिन दोस्तों और परिजनों को नव वर्ष की शुभकामनाएं दें।
और अगला है देवताओं की पूजा करें।
नव वर्ष के पहले दिन सुबह नहाने के बाद भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करना शुभ माना जाता है। इस दौरान माता लक्ष्मी को एकाक्षी नारियल अर्पित करें। भगवान का आशीर्वाद पूरे साल बना रहे, इसलिए साल के पहले दिन स्नान करने के बाद मंदिर अवश्य जाना चाहिए। अपनी क्षमता के अनुसार साल के पहले दिन ज़रूरतमंदों को कुछ दान जरूर करें। ऐसा करने से जीवन में सुख शांति आती है।
शिवलिंग पर जल चढ़ाएं।
नए साल के पहले दिन तांबे के लोटे में जल भरें और इसमें केसर डालें। इसके बाद इसे शिवलिंग पर अर्पित करें। पूजा के दौरान ओम महादेवाय नमः मंत्र का जाप 108 बार करें करें। ऐसा करने से जीवन में खुशहाली आती है।
और अगला है गरीबों को दान दें।
नए साल के पहले दिन श्रद्धा अनुसार गरीबों को दान करें। माना जाता है कि ऐसा करने से जीवन में सुख शांति मिलती है। नए साल के पहले दिन आप किसी ज़रूरतमंद की मदद करें तो आपको आत्मिक शांति मिलेगी।
भजन कीर्तन करें।
नए साल के पहले दिन भजन कीर्तन करना अच्छा माना जाता है।
और अगला है साफ सफाई करें।
नए साल के पहले दिन घर को स्वच्छ करें। जहाँ साफ सफाई होती है माँ लक्ष्मी वहीं आती हैं। नए साल में अपने घर में या आसपास कोई पेड़ पौधा अवश्य लगाएं। खर्च का ध्यान रखें। अक्सर लोग नए साल को धूमधाम और यादगार तरीके से मनाने के लिए उत्साह में ज़रूरत से अधिक खर्च कर देते हैं। अपने बजट से ज़्यादा व्यय करते समय उन्हें इस बात का ध्यान नहीं रहता है, लेकिन बाद में पछतावा हो सकता है। आपके जीवन में पैसे की परेशानी है तो नववर्ष के पहले दिन सुबह नहाने के बाद भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करें। इस दौरान माता लक्ष्मी को एकाक्षी नारियल अर्पित करें। इसके बाद इसे लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें। नए साल के पहले दिन आप मंदिर जा सकते हैं या घर पर पूजा कर सकते हैं। नए साल के पहले दिन भजन कीर्तन करना चाहिए।
तो चलिए जानते हैं नए साल में क्या नहीं करना चाहिए। वैसे तो लोगों के साथ किसी भी तरह के लड़ाई झगड़े से बचना चाहिए, लेकिन साल के पहले दिन इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए।
इस दिन वाद विवाद नहीं करना चाहिए।
माना जाता है कि साल के पहले दिन किसी से वाद विवाद कर लेने से पूरे साल नकारात्मक ऊर्जा मिलती है। नववर्ष के पहले दिन लक्ष्मी पूजन किया जाता है, इसलिए इस दिन तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन शराब पीने से भी बचना चाहिए। नए साल के पहले दिन घर में नुकीली या धारदार चीज़ नहीं लानी चाहिए। साल की शुरुआत में इन चीज़ों को घर में लाना अशुभ माना जाता है। साल के पहले दिन ये काम नहीं करना चाहिए।
इस दिन काले कपड़े न पहने।
नए साल के पहले दिन काले कपड़े नहीं पहनना चाहिए। काला रंग नकारात्मकता का प्रतीक है और शास्त्रों के अनुसार किसी अच्छे कार्य और अच्छे दिन की शुरुआत शुभ रंग के वस्त्र पहनकर करनी चाहिए, क्योंकि इसका शुभ प्रभाव जीवन पर पड़ता है। कर्ज नहीं लेना चाहिए। साल 2024 के पहले दिन किसी से कर्ज नहीं लें। ऐसी मान्यता है कि नए साल की शुरुआत में धन का लेन देन करने पर उसको चुकाने या वापस लेने में परेशानी आती है। नहीं करें तामसिक भोजन। नए साल के पहले दिन तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। नव वर्ष के दिन माँ लक्ष्मी की विधिपूर्वक पूजा करने का विधान है। आप इस दिन मांसाहार से दूर रहें। नुकीली वस्तुएँ नहीं खरीदनी चाहिए। नए साल के पहले दिन नुकीली चीज़ें नहीं खरीदें। ऐसा करना वास्तु और ज्योतिष में अशुभ बताया गया है। ऐसा करने से धन की हानि हो सकती है। नशे से दूर रहें। नए साल पर उत्साह में लोग क्षमता से अधिक ड्रिंक का सेवन कर लेते हैं, इसलिए ध्यान रहे, जश्न का मतलब जाम से जाम टकराना नहीं है।
तो फ्रेंड्स, नए साल में कुछ छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें, जिससे आपका पूरा साल शुभ हो। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you. Happy new year.